Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज के वीडियो में बात करेंगे गाइस बिटकॉइन के बारे में, बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ के वॉल्यूम के बारे में, सोलाना के एक मीम टोकन के बारे में जिसके बारे में बात अभी नहीं हुई है ज़्यादा। बात करेंगे एक ऐसे ट्रेंड के बारे में जिस ट्रेंड के बारे में बहुत कम बात होती है, पर वो ट्रेंड आपको आने वाले टाइम में अच्छा पंप दे के जा सकता है। और CRYPTO MARKET के कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़ अपडेट्स जिसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्रिप्टो एनालिसिस के वेबसाइट है। मार्केट कैप एक ज़माना था जब हम लोग वन ट्रिलियन की बात करते थे, पर अब बढ़ता बढ़ता 2.55 ट्रिलियन पे मार्केट कैप यहाँ पे आ चुकी है। वॉल्यूम के बारे में बात करते हैं, तेईस परसेंट का वॉल्यूम डाउन हुआ है। इनफ्लो की बात करते हैं तो रात बारह बजे से अब तक एक इनफ्लो का डेटा आया है 2162 बीटीसी का, और कल के दिन में 4505 बीटीसी का। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स बढ़ रहा है धीरे धीरे, एक्सट्रीम ग्रीड में है 81 पे हम लोग। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स देखेंगे स्ट्रॉन्ग बाय के तरफ है, और अगर हीट मैप देखेंगे तो अच्छा नजर आ रहा है। बीटीसी 1.80 परसेंट अप, इथीरियम five point, three point five six percent up, और मीम कॉइन फिर से पंप होते हुए देखने को मिल रहे हैं। चाहे हम बात करें डॉज की या बात करें सोलाना की या बात करें पेपे की, सब यहाँ पे पंप होते हुए दिख रहे हैं। बिटकॉइन के बारे में गाइस अगर बात करें, जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, बिटकॉइन का प्राइस है 67,546, तो एक लेवल है जहां पे बिटकॉइन चल रहा है अभी। अगर हम लोग देखें जब, अ, बिटकॉइन ने अपने ऑल टाइम हाई को यहाँ पे टच किया था, उसके बाद बिटकॉइन नीचे आया और उसके बाद एक एरिया है जहां पे चल रहा है। मैंने कल भी यही बात करी थी कि उम्मीद है कि कुछ टाइम हम साइडवेज मोमेंट में चल सकते हैं, और उसके बाद सडनली एक कैंडल ऐसी आएगी यहाँ पे जो बिटकॉइन के ऑल टाइम हाई को तोड़ती हुई निकल जाएगी। उससे पहले हो सकता है एक आध बार हम लोग और बीटीसी के ऑल टाइम हाई को टेस्ट करें। बिटकॉइन अक्सर कोशिश कर रहा है 68,000 पे जाना, पर बार बार उसे भी फिलहाल 68,000 पे ही रिजेक्शन यहाँ पे मिल रहा है, उससे ऊपर यहाँ पे जा नहीं पा रहा है। इसके बारे में, इसके अलावा, आ, बिटकॉइन के चार्ट के बारे में हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया हुआ है, जो वही फिलहाल यहाँ पे चीज़ें चल रही है। पहली न्यूज़ यहाँ पे बात करते हैं माइक्रो स्ट्रेटेजी के बारे में। माइक्रो स्ट्रेटेजी ने रिसेंटली बोला था कि वो 600 मिलियन डॉलर के लोन का प्लान कर रहे हैं यहाँ पे, पर अब उन्होंने बोला है कि नहीं 600 नहीं, हम लोग 700 मिलियन डॉलर का यहाँ पे लोन ले रहे हैं, जिसके बाद हम लोग फिर से बिटकॉइन को यहाँ पे बाय करेंगे। देखो खुद मत ये काम करना, माइक्रो स्ट्रेटेजी है, कुछ भी कर सकती है, और प्रूफ किया है इन्होंने यहाँ पे। अब इस प्राइस पे अगर लोन मिलने लग जाए तो इनको जो फिलहाल जो जिस रेट पे लोन मिलेगा यहाँ पे वो मिलेगा point six two five per annum पे। अब देखो इस प्राइस पे अगर लोन मिलेगा आपको, जबकि रिटर्न आपका बहुत ज़बरदस्त आने वाला है, तो ऑब्वियस सी बात है ले लेंगे यहाँ पे। तो उसी चीज़ के बेस पे माइक्रो स्ट्रेटेजी यहाँ पे लोन लेके आ रही है। अगेन वॉर छिड़ने वाली है अभी यहाँ पे माइक्रो स्ट्रेटेजी और उसी के साथ साथ ब्लैक रॉक के बीच में कौन ज़्यादा आगे जो है यहाँ पे निकलेगा। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पे कॉइनबेस की तरफ से पेज लोड हो रहा है, खैर अभी है तो कॉइनबेस के जो एनालिस्ट है उनका बोलना है कि जो एआई के टोकन है उसकी हाइप ज़्यादा है, अगर उसकी वैल्यू से आप कंपेयर करो। ऑब्वियस सी बात है, आप एआई की बात कर रहे हैं यहाँ पे तो मीम कॉइन के बारे में आप क्या बोलेंगे? एआई के पीछे चलो कुछ तो है, मीम कॉइन के पीछे तो कुछ है ही नहीं। पर अगर आप आज की डेट में बात करो तो जो सबसे ज़्यादा रिटर्न दे रहा है वो यहाँ पे मीम कॉइन दे रहा है। तो इस चीज़ से मुझे नहीं लगता कुछ भी ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। हो क्या रहा है मीम कॉइन के लिए अभी? एनवीडिया का बेसिकली एक कॉन्फ्रेंस चल रहा है जहां पे कुछ हमारे crypto करेंसी के प्रोजेक्ट्स भी हैं एआई से रिलेटेड, उन सब ने वहां पे बात करी है। उसकी वजह से एआई में जो आपको पिछले दो दिन से पंप देख रहा है वो देखने को मिल रहा है, और आने वाले दो चार दिन में और उम्मीद है कि ये पंप वहां पे बरकरार जो है रहेगा। ब्लैक रॉक रुकने का यहाँ पे नाम नहीं ले रहा है, ईटीएफ बाय करे जा रहा है, और अब ब्लैक रॉक फाइल कर रहा है यहाँ पे कि जो बिटकॉइन ईटीएफ है वहां से जो उसका ग्लोबल एलोकेशन फंड है वहां से भी बिटकॉइन ईटीएफ में जो है बाइंग हो सके। तो वो ना चारों तरफ से अब दरवाजे खोल रहा है यहाँ पे। अगर हम लोग बात करते हैं करंटली की क्या चल रहा है बिटकॉइन ईटीएफ का वॉल्यूम देखें तो सो, सिक्स मार्च तक का मेरे पास डेटा है यहाँ पे। सिक्स मार्च तक की बात करते हैं, ब्लैक रॉक के पास one lakh eighty seven thousand five thirty eight B T C है। सात तारीख का डेटा इसमें नहीं है और आठ तारीख की आज भी यहाँ पे वॉल्यूम होने वाली है। फिडेलिटी की बात करेंगे one lakh fifteen thousand nine seventy nine पे है, आर्क इन्वेस्ट थर्टी सेवन थाउजेंड पे और बिटवाइज twenty seven thousand one forty one पे है। छह तारीख की अगर आप बात करते हैं यहाँ पे तो ब्लैक रॉक ने four thousand one ninety three B T C खरीदे हैं, फिडेलिटी ने three thousand sixty two B T C, ARK ने सिक्स हंड्रेड फोर्टीन और बिटवाइज ने फोर टू फाइव बीटीसी यहाँ पे परचेस करें। कल के दिन में इन्वेस्को की तरफ से हमें एक सेल आउट भी देखने को मिला था फोर फोर्टी बीटीसी को। और अगर आप ग्रे स्केल की बात करते हैं तो ग्रे स्केल ने छह तारीख को फोर थाउजेंड वन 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 जो बीटीसी है वो सेल आउट करें। और अगर आप टोटल देखते हो कि बिटकॉइन बाई कितने हुए, वो हुए थे नाइन थाउजेंड फिफ्टी वन। डिफरेंस कितना है ग्रे स्केल के सेल में और इनके बाई में, वो है यहाँ पे four thousand nine forty BTC का यहाँ पे डिफरेंस है। तो जितना भी कोई सेल आउट कर रहा है यहाँ पे ब्लैक रॉक अकेले उसको खरीद रहा है। कल के दिन भी जितना ग्रे स्केल ने बेचा है उतना अकेला यहाँ पे ब्लैक रॉक नहीं यहाँ पे खरीद लिया है, जिस वजह से कुछ हमें ज़्यादा डाउन भी बीटीसी का प्राइस जाता हुआ नहीं दिख रहा, जबकि ग्रे स्केल यहाँ पे इतनी मात्रा में सेल आउट कर रहा है। कौन सेल कर रहा है तो उसमें अभी भी जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पे सेल आउट कर रहे हैं, जो रिटेल लेवल पे हैं। इन इंस्टीट्यूशंस जो हैं और जो बड़े वेल्स हैं वो लगातार यहाँ पे बाई कर रहे हैं। चाहे आप छः तारीख का डेटा सात डेटा देखें, सात तारीख का डेटा देखें, पिछले तीस दिन का डेटा देखें, पिछले सात साठ दिन, दिन का डेटा देखें, जो रिटेल इन्वेस्टर है या जो छोटे लेवल की मिनी छोटू वेल्स हैं वो अभी भी इसी उसमें है कि बिटकॉइन का प्राइस डंप होगा, हम तब बिटकॉइन को फिर से खरीदेंगे। पर इंस्टीट्यूशंस लगातार जो है यहाँ पे बाइंग करते जा रहे हैं। एक इंटरेस्टिंग डेटा निकल के आया है इंडिया का।
इस पे ना मुझे आप लोगों की हेल्प चाहिए, क्योंकि आप लोग प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइए कि आप लोगों को क्या लगता है डेटा सही है कि नहीं है। आप बेसिकली अपना मुझे बता सकते हैं कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, तो पता चलेगा कि यार एक्चुअल में जो डेटा है सही है या नहीं है। मेरा इस डेटा के बारे में क्या मानना है वो आप लोगों को इसके बाद बताऊंगा। तो बेसिकली ये है कि जो इंडिया में इंडिया रैंक कर रहा है third globally female crypto ownership में, मतलब जो इंडिया में फीमेल्स हैं वो दुनिया में अगर आप कम कंपेयर करते हैं थर्ड नंबर पे ये ट्रेड कर रही है। अगर आप देखते हैं तो 63 मिलियन फीमेल्स जो हैं वो होल्ड करती हैं crypto करेंसी को, जबकि प-, अगर आप पॉपुलेशन वाइज देखते हैं तो वो रफली 10% है यहाँ पे जितनी ओवरऑल फीमेल्स हैं यहाँ पे। तो इस डेटा के अकॉर्डिंग इंडिया की 10% जो फीमेल्स हैं वो crypto में यहाँ पे इन्वेस्ट करती हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो 75% फीमेल्स हैं वो जो बड़े मार्केट कैप वाले टोकन्स हैं उन सब में ट्रेड करती हैं। 70% फीमेल्स ऐसी हैं जिनकी जो एज है वो 20 से 39 की आती है और हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम है फीमेल्स इन्वेस्टर के थ्रू वो यहाँ पे जनरेट हो रहा है। तो एक बार ना मैंने और भी मुझे याद है वीडियो किया था, वहाँ पे कई लोगों के कमेंट्स आए थे मुझे, वो ये थे कि ज़्यादातर जो आ, ऐसे ऐसे लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं crypto में, आप बोल सकते हो एडल्ट्स हैं ऐसे या एडल्ट्स नहीं है जिनके पास कोई गवर्नमेंट आईडी का प्रूफ नहीं है, तो वो क्या करते हैं अपनी मम्मी के अकाउंट से या अपने फैमिली में कोई मदर या कोई सिस्टर है बड़ी, उनके अकाउंट से उनका अकाउंट बना लेते हैं एक्सचेंजेस पे, वहाँ से ट्रेड करते हैं। अगेन मुझे नहीं पता सही है या नहीं है, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा आप लोगों को क्या लगता है डेटा सही है, इंडिया में क्या 10% फीमेल्स crypto करेंसी में इन्वेस्ट करती हैं, या ये वही है कि जो बच्चे हैं वो अपने मम्मी या बड़ी दीदी के नाम से अकाउंट बना रहे हैं और उससे ट्रेड करें। ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे इस चीज़ के बारे में बताइएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे उस बेसिकली ट्रेंड के बारे में जो आने वाले टाइम में यहाँ पे बड़ा चेंज कर सकता है। उस ट्रेंड में जाने से पहले हम लोग एक बार बात करते हैं इथीरियम की यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो टोटल 200 crypto करेंसी है, इसमें से 141 crypto करेंसी ऐसी हैं जो इथीरियम से अगर आप उनका कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे ब्लीड कर रही हैं, मतलब इथीरियम को आउट परफॉर्म नहीं कर पा रही है यहाँ पे। इसी से रिलेटेड है हमारा अगला ट्रेंड और वो है यहाँ पे इथीरियम का। हम लोग अक्सर बिटकॉइन की बात करते हैं कि बिटकॉइन मार्केट का किंग है, और जब हम लोग बिटकॉइन के बाद जाना होता है तो वहाँ पे अक्सर सोलाना के बारे में बात होने लगती है, लेकिन इथीरियम को वहाँ पे मिस कर दिया जाता है। हम लोग जानते हैं बिटकॉइन के ईटीएफ के बाद जो अगला ईटीएफ आने की उम्मीद है वो है यहाँ पे इथीरियम का ईटीएफ। अगर इथीरियम का ईटीएफ आता है, जिसकी उम्मीद है अगले 3 से 4 महीने में आपको कुछ बड़ा अनाउंसमेंट उस बारे में देखने को मिल सकता है। अगर वो पोस्टपोन होगा तो कब तक पोस्टपोन होगा, अगर वो अप्रूवल हो रहा है तो उस बारे में।
कब आने को मिलेगा वो सारी चीज़ें हमें अगले तीन चार महीने के अंदर क्लियर हो जाएंगी। पर इथीरियम कहीं ना कहीं ना हम लोग देखें तो बिटकॉइन के शेडो में रह गया है, जिस वजह से वो उतना आगे नहीं निकल पाया। अगर आप मेरे से पर्सनली पूछते हैं तो मैं सोलाना लवर हूँ ज़्यादा, तो मैं सोलाना को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, लेकिन आप इथीरियम को छोड़ नहीं सकते। अगर आज की डेट में भी आप बात करते हैं किसमें सबसे ज़्यादा डैप्स बनती हैं, कहाँ पे सबसे ज़्यादा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स बन रहे हैं, वो आज भी इथीरियम में बन रहे हैं। इसी वजह से इथीरियम सेकंड नंबर पे, और इसी वजह से बिटकॉइन के बाद जो अगला ईटीएफ आने की बात होगी वो यहाँ पे इथीरियम की होगी। इथीरियम का अगर ईटीएफ आता है टेन थाउजेंड आप बिट इथीरियम के प्राइस को बहुत ईजीली यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे है कि अगर इथीरियम का ईटीएफ अप्रूव होगा, उसके बाद जिन प्रोजेक्ट्स में आपको बड़ा जंप देखने को मिलेगा, पंप देखने को मिलेगा, वो होंगी यहाँ पे इथीरियम की जो एल टू है। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, और अगर आप ब्लॉकचेन से रिलेटेड हैं या डेवलपर है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आज की डेट में अगर इथीरियम आता और सोलाना पहले से मार्केट में होता तो कौन इथीरियम को यहाँ पे यूज़ करता। ज़्यादातर लोग सोलाना की तरफ जाते, लेकिन जब इथीरियम आया था वो टाइम पे इथीरियम का ऑल्टरनेट कोई भी नहीं था, उस वजह से इथीरियम इतना बढ़ गया। और एक चीज़ है, इथीरियम के साथ ट्रस्ट है। <clears throat> Solana के बारे में हम बात करते हैं, जो इथीरियम में इश्यू है सोलाना उसको रिजॉल्व करता है, लेकिन आप एक ऐसे नेटवर्क के साथ जाएंगे जो बंद नहीं होता, या एक ऐसे नेटवर्क के साथ जाएंगे जो बंद हो जाता है, that is Solana. ये डेफिनेटली एक डिसएडवांटेज है। लेकिन बिटकॉइन के ईटीएफ के बाद जो प्रोजेक्ट्स हैं इथीरियम पे बने हैं, जो इथीरियम के इश्यूज हैं, उसकी स्केलेबिलिटी का, उसकी फीस का, उसकी स्पीड का, उसको रिजॉल्व करते हैं, उनमें आपको एक रैली देखने को मिलेगी। चाहे मैं बात करूं यहाँ पे इथीरियम के ऊपर के सबसे बड़े मैटिक की, आईएमएक्स की, ओपी की, आर्बिट्रम की, स्टार्कनेट की, मांटा की, ये सब आपको ज़बरदस्त रैली करते हुए देखने को मिलेंगे। ओपी में हम लोग ऑलरेडी थ्री एक्स का गेन ले चुके हैं। ओ, अगर हम लोग आर्बिट्रम की बात करेंगे टू एक्स का गेन ले चुके हैं। स्टार्कनेट की बात करेंगे नियर अबाउट फोर्टी परसेंट का हम लोग यहाँ पे पंप ले चुके हैं। और मांटा, रिसेंटली हमने मांटा के बारे में डिस्कस किया था, तब से अब तक मांटा भी 53% का गेन आपको यहाँ पे देके जा चुका है, ज़्यादा नहीं सिर्फ तीन से चार दिन के अंदर। ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें आप अपनी नज़र बना, ब-, बना सकते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो हंड्रेड एक्स का गेन कर देंगे। देखिए हंड्रेड एक्स का गेन करने के लिए अगर मैं जो करंट इनकी मार्केट कैप है, मैं ये भी ना बोलूं कि इनका अनलॉक भी होने वाला है, अगर मैं उस अनलॉक को भी हटा दूं, लेट्स से मैं ओपी की बात करूं तो ओपी को यहां से अगर हंड्रेड एक्स जाना है, यानी कि फोर हंड्रेड डॉलर पे जाना है, तो उसकी मार्केट कैप को यहाँ पे फोर बिलियन से फोर हंड्रेड बिलियन पे होना पड़ेगा, जो कि बहुत बड़ा टास्क है। अगर आप खाली ओपी की मार्केट कैप को फोर हंड्रेड बिलियन लेके जा रहे हैं तो उसके लिए ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप को एटलीस्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव ट्रिलियन होना पड़ेगा। अगर आप लोग फोर हंड्रेड यहाँ पे बिलियन मार्केट कैप कर दें। लेकिन अगर आप छोटे लेयर यहाँ पे लेयर टू पे जाएँगे जो इथीरियम के ऊपर बने हैं, वहाँ पे आपको कुछ पंप होता हुआ आने वाले टाइम में बड़ा देखने को मिल सकता है। मैं किसी का स्पेसिफिक ये नहीं बता रहा हूँ कि ये हो जाएगा, लेकिन अगर आप मार्केट कैप वाइज बात करते हैं सतोशी वीएम की, जिसकी मार्केट कैप सिर्फ पिछहत्तर मिलियन की है यहाँ पे, ये इजीली यहाँ पे, अ, पंप ले सकते हैं क्योंकि इनकी मार्केट कैप कम है, स्कोप ज़्यादा है पंप के लिए प्राइस का। उस लिहाज से अगर आप आज भी कुछ अच्छे लेयर टू पे इन्वेस्ट करते हैं जिनकी मार्केट कैप कम है, तो वो आपको अच्छा रिजल्ट दे के जा सकते हैं। हम लोग ये प्रोजेक्ट वो भी हो सकते हैं जहाँ पे हंड्रेड एक्स का रिटर्न का भी कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हो सकते हैं जो हंड्रेड एक्स का रिटर्न भी हमें दे के जा सकते हैं इथीरियम का अगर एक बार यहाँ पे ईटीएफ अप्रूवल हो जाता है तो। लेकिन इन प्रोजेक्ट्स की भी बात करें यहाँ पे, चाहे मैं ऑप्टिमिज्म हो या फिर आर्बिट्रम हो या फिर स्टार्कनेट हो या फिर मांटा हो, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें मैं इजीली टेन परसेंट का गेन बहुत आसानी से देख रहा हूँ। और कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे भी हैं जो इजीली आपको इवन मांटा, क्योंकि मार्केट कैप कम है, सिर्फ 873 मिलियन की मार्केट कैप है इसकी, औरों से अगर आप कंपेयर करते हैं तो ये वो प्रोजेक्ट्स हैं ट्वेंटी एक्स का रिटर्न भी आपको यहाँ पे देके जा सकते हैं। तो इन पे अपनी नज़र बनाए रखिए, एक बार अपनी तरफ से भी रिसर्च करिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे प्रोजेक्ट्स लेके आऊँ जो लेयर टू हैं और जिनकी मार्केट कैप अभी कम है, मैं एक सेपरेट वीडियो उसके लिए बना भी सकता हूँ, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दीजिएगा। इसके बाद हम लोग जाते हैं उस प्रोजेक्ट के ऊपर जो मुझे लगता है आपको एक अच्छा पंप देके जा सकता है यहाँ पे, that is Ben the dog. Solana के ऊपर ये मीम कॉइन यहाँ पे बना हुआ है। सोलाना का ट्रेंड हम लोग ऑलरेडी यहाँ पे देख रहे हैं। अगर हम लोग इस प्रोजेक्ट की बात करें, मैं एक बार ऑल पे जाता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इस प्रोजेक्ट ने अभी तक पंप नहीं दिया। अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे सोलाना के मीम कॉइन की, बॉन्ग को हम लोगों ने सही टाइम पे पकड़ा है, मायरो को हम लोगों ने सही टाइम पे पकड़ा है और विफ को भी हम लोगों ने बहुत अच्छे टाइम पे पकड़ा था। ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो ऑलरेडी हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे दे के जा चुके हैं। सेम मुझे उम्मीद यहाँ से बेन द डॉग से भी है। बेन द डॉग की अगर आप बात करते हैं, मैं कॉइन मार्केट कैप के अकॉर्डिंग देखूँ तो फरवरी में ये आया है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। जिस हिसाब से सोलाना का ट्रेंड है, मुझे उम्मीद है कि ये भी एक अच्छी रैली आपको दे के जा सकता है। और दूसरी चीज़ ये है कि अभी भी बड़े एक्सचेंजेस पे लिस्ट नहीं हुआ है। गेट डॉट आई ओ के ऊपर लिस्टेड है, एम ई एक्स सी के ऊपर लिस्टेड है, ये ऑलरेडी वहाँ से आप इसे बाय करना चाहे कर सकते हैं। मार्केट कैप की बात करता हूँ मैं तो सिर्फ अभी 22 मिलियन की मार्केट कैप है, जबकि हम लोग बॉन्ग की बात करें ये सब बिलियन डॉलर में पहुँच गए हुए हैं। तो अगर इसका ट्रेंड बढ़ता है 22 मिलियन से 220 मिलियन पे भी अगर ये पहुँचता है तो 10x का पंप तो आपको ये एटलीस्ट यहाँ से सीधा सा देके जा सकता है। क्या करंट प्राइस पे इसको बाय करना चाहिए? मेरा मानना है एक छोटू सा अमाउंट आप बाय कर सकते हैं। मल्टीपल पार्ट्स में हम लोग इसको बाय करेंगे। मैं यहाँ पे फोर पार्ट्स में इसको बाय करने वाला हूँ क्योंकि ऑलरेडी सडन बम्प हुआ है यहाँ से। अगर बीटीसी करेक्ट लेता है, सोलाना का प्राइस करेक्ट लेता है, तो इसका प्राइस और ज़्यादा डंप हमें आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। तो करेंटली मैंने एक इसकी 20% की यहाँ पे बाइंग कर ली है, चार पार्ट में इसकी और बाई करूँगा 20 20 20 के, जहाँ पे भी मुझे इसमें करेक्शन दिखेगा वहाँ से मैं इसको एवरेज आउट करता रहूँगा और कुछ टाइम के लिए मैं इसका इंतज़ार करूँगा। जब मुझे लगेगा कि हाँ एक अच्छा रिटर्न दे रहा है, इसको मैं सेल आउट करूँगा और जो पैसा निकल के आएगा उसको मैं एक अच्छे ऑल्ट कॉइन में यहाँ पे इन्वेस्ट कर दूंगा। जो मैं आपको हमेशा स्ट्रेटेजी बोलता हूँ, मीम कॉइन के साथ आप करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखे जाएगा। क्या आप लोगों ने अभी तक बेन the dog का नाम यहाँ पे सुना था या नहीं? कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएगा। और इसको चूज़ करने के पीछे का रीज़न सबसे बड़ा यही है, सोलाना के ऊपर बना हुआ है, मार्केट कैप अभी कम है और अभी काफ़ी कम लोगों को इस प्रोजेक्ट के बारे में यहाँ पे पता है। तो ये था गाइस हमारा आज का video regarding crypto currency market में क्या चल रहा है। इसके अलावा कुछ और दिन भर इंपॉर्टेंट अपडेट रहे तो वो डिस्कस करेंगे हम लोग टेलीग्राम चैनल पे, जिसके लिए टेलीग्राम का चैनल अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर किएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.